दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत के तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्कोप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आया हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में दोस्तों मिलती रहे। साथियों, आज के वीडियो में सबसे पहली जो खबर दोस्तों आ रही है वो Public Authority Of Manpower की तरफ से आ रही है। Public authority of manpower की तरफ से कल के दिन साथियों छापेमारी की गई। छापेमारी के दौरान लगभग 22 डोमेस्टिक ऑफिस ऑफिस को बंद किया गया, यानी जो डोमेस्टिक वर्करों का जो लाने के काम करता है दोस्तों उन ऑफिसों को बंद किया गया। लगभग 22 ऐसे ऑफिसों को बंद किया गया है। कुवैत में ये अलग अलग एरियाओं में अलग अलग जगहों पे दोस्तों इसकी कैंपेनिंग चलाई गई। तो कैंपेनिंग के दौरान ही दोस्तों लोगों को वहाँ पे पकड़ा गया और बहुत सारे लोगों को इसमें गिरफ्तार भी किया गया। और गिरफ्तार करने के साथ साथ जो लोग प्रवासी थे उन्हें डिपोर्ट कर दिया जाएगा और जो लोग कुवैती नागरिक हैं उन पर सख्त कानूनी कार्रवाई करके उन्हें जेल भेज दिया जाएगा। अगली जो अपडेट दोस्तों आ रही सोशल मीडिया को लेकर आ रही है। तो भाइयों, खैतान एरिया में कल के दिन साथियों ज़बरदस्त वहाँ पे वहाँ ज़बरदस्त तरीके से वहाँ पे कुछ लोगों को अरेस्ट किया गया। अब दोस्तों वो क्या कर रहा था, सोशल मीडिया के ज़रिए वो लोग नारकोटिक सब्सटेंस यानी नशीली पदार्थ को वो लोग प्रमोट कर रहा था खैतान एरिया से, जिसके बाद वहाँ के कस्टम डिपार्टमेंट की तरफ से दोस्तों उस पर नज़र पड़ी और कस्टम डिपार्टमेंट नज़र पड़ने के बाद उन पर सख्त कानूनी कार्रवाई कर की गई और खैतान एरिया में जाके पुलिस वगैरह पुलिसकर्मी वगैरह जो है उन सभी को गिरफ्तार किया गया है। फिलहाल साथियों सभी को अरेस्ट कर लिया गया है और सभी सभी को अरेस्ट करके दोस्तों पूछताछ वगैरह अभी जारी जारी है। जैसे ही दोस्तों इस पर कोई रिपोर्ट आती है मैं आप तक शेयर जरूर करूंगा। अगली जो अपडेट दोस्तों आ रही साथियों इंडिया को लेकर आ रही है, बहुत ही बढ़िया खबर है दोस्तों इंडिया और कुवैत के बीच में। तो दोस्तों इंडिया और कुवैत के रिश्ते के बारे में तो आप बखूबी जानते हैं, हमेशा से दोनों के बीच में रिश्ते अच्छे रहे हैं। तो दोस्तों इंडिया और कुवैत के बीच में एक आस, एक दोस्तों अंदाज़ा लगाया गया है कि 2025 आते आते लगभग पाँच बिलियन ट्रिलियन का इकोनॉमी दोस्तों दोनों देशों के बीच में दोस्तों वहाँ पे दोनों देशों के बीच में बिजनेस वहाँ पे किया जाएगा। तो साथियों लगातार कुवैत और इंडिया जो है वो बिजनेस हमेशा करता आया है। तो साथियों आने वाले टाइम में भी कुवैत और इंडिया के बीच में रिश्ते काफ़ी ज़्यादा बेहतर हो सकते हैं। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जारी साथियों फिलीपींस के वर्कर को लेकर। तो भाइयों फिलीपींस के वर्करों को लेकर बहुत ही बड़ी अनाउंसमेंट कर दी गई है हुकूमत की तरफ से। कुवैत में जितने भी फिलीपींस के वहाँ पे वर्कर हैं तो कुवैत की तरफ से ये बता दिया गया है उनका तो सबसे पहले वीज़ा सस्पेंशन कर दिया गया है, यानी उनका वीज़ा भी दोस्तों इशू टेम्प्रोरी नहीं किया जाएगा। और जिन लोगों का वीज़ा एक्सपायर कर चुका है उन लोगों को दोस्तों वीज़ा को अभी रेनुअल भी नहीं किया जाएगा। तो दोस्तों पहले थी पहले अपडेट ये निकल कर आ रहा था कि वीज़ा रेनुअल नहीं किया जाए, सॉरी वीज़ा को इशू नहीं किया जाएगा, पर अब जिन लोगों को फिलीपींस के जो वर्कर हैं जिनका वीज़ा एक्सपायर कर जाता है तो उन लोगों को वीज़ा को भी अब इशू यानी रेनुअल वगैरह नहीं किया जाएगा। तो दोस्तों बहुत ही बड़ी अपडेट्स आ रही है निकल कर और आने वाले दोस्तों टाइम में फिलीपींस के वर्करों को काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें हो सकती हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही साथियों वो आ रही है मंगफ और सलमिया एरिया से। तो मंगफ और सलमिया एरिया से लगभग तीस एक्सपर्ट को गिरफ्तार किया गया है। कुछ लोग प्रोस्टिट्यूशन का धंधा चला रहे थे और कुछ लोग वहाँ पे इलीगल तरीके से एक्टिविटी वो लोग कर रहे थे। तो इसी को लेकर वहाँ पे मंगफ में और सलमिया एरिया में ज़बरदस्त छापेमारी की गई और लगभग तीस एक्सपर्ट को, जिसमें से महिलाएं मर्द दोनों इसमें शामिल थे, अलग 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 नेशनलिटी के लोग शामिल थे, सभी को गिरफ्तार कर लिया गया है। अगली जो अपडेट दोस्तों आ रही साथियों वो आ रही है सोलह चोरों को गिरफ्तार किया गया है, जो कि साथियों एरोसोनिस्ट एरोसोनिस्ट जो एक तरह का सर्कल होता है वहाँ पे बनाया जा रहा था, जिसकी वजह से वहाँ पे सभी को गिरफ्तार कर कर कानूनी कार्रवाई करके सभी को गिरफ्तार कर लिया गया। अगली जो अपडेट दोस्तों आ रही साथियों वो आ रही है वहाँ पे छप्पन एक्सपर्ट को गिरफ्तार किया गया है वीज़ा लॉ के लेकर। तो दोस्तों ये कैंपेन जो है कल के दिन बहुत ही बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से चलाई जा रही थी, जिसमें बहुत सारे अलग अलग वहाँ पे गुनाह के आरोप में लोग पकड़े गए हैं। तो छप्पन लोग पकड़े गए हैं वीज़ा लॉ के उल्लंघन करने के आरोप में। दोस्तों जो भी मैं खबरें आपको बताता हूँ, यदि आपको किसी तरह का डाउट होता है तो अरब टाइम्स के ऑफिशियल वेबसाइट को जब ओपन कीजिएगा वहीं से सारी खबरों को आप पढ़ सकते हो। तो ये कुछ खबरें थी, कुछ अपडेट्स थी जो कि कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद, अल्लाह हाफिज़ एंड टेक।